CTET July 2024 की तैयारी करने वाले स्टूडेंट बहुत ही ध्यानपूर्वक समझेंगे। देखिए, आज के इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश के tag words के बारे में बताऊंगा, जिसमें जो है कि पॉजिटिव और नेगेटिव से रिलेटेड है। देखिए, tag words क्या है ये अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बेसिक से समझा देगा और आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा कि tag words होता क्या है। क्योंकि पूरे पेडागोजी में जो है आपको पूरे CTET में जो है कि ये जो tag words है ये बहुत ही मायने रखते हैं और ये tag words हर किसी को आना चाहिए, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा आपको क्वेश्चनों का आंसर देने में। यहाँ पर मैं आपको समझाएगा कि tag words के बारे में और पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में, तो वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक देखते रहें, आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बात बताना चाहता हूँ कि tag words जो है ना, ये कोई चैप्टर नहीं है, ठीक है। इसमें हम लोग जो है पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड को पढ़ते हैं और समझते हैं कि इसमें पॉजिटिव वर्ड क्या है, नेगेटिव वर्ड क्या है। तो देखिए, पॉजिटिव जो होता है ना, जो सही हो उसको हम लोग पॉजिटिव कहते हैं और जो गलत हो हम लोग उसको क्या कहते हैं, नेगेटिव कहते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक दो क्वेश्चंस कराएगा, आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ समझिए कि ब्रेन स्टॉर्मिंग, तो ब्रेन स्टॉर्मिंग का मतलब क्या होता है, मानसिक उद्वेलन। क्या होता है मानसिक उद्वेलन? इसे कह सकते हैं हम लोग एक्सरसाइज माइंड, यानी माइंड जो है, दिमाग का जो है एक्सरसाइज हम लोग कह सकते हैं। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग जो है वो होता है एक्सरसाइज माइंड। तो एक्सरसाइज माइंड जो है, माइंड का जो एक्सरसाइज होता है वो आपका हमेशा जो है कि प्लस में होगा, यानी ये पॉजिटिव, हमेशा ये पॉजिटिव में आएगा, ठीक है। अच्छा, दो चार क्वेश्चन आपको कराऊंगा, आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। एक होता है आपका रोट लर्निंग। क्या होता है? रोट लर्निंग, जिसका मतलब होता है रटना। क्या होता है? रटना। तो ये आपका रटना जो है ना, ये कभी भी आपका जो है कि पॉजिटिव नहीं होता है, ये हमेशा जो है कि आपका नेगेटिव होता है। बात समझ में आ गया। उसका तो जो यहाँ पर है मेमोराइजेशन, तो मेमोराइजेशन का मतलब क्या होता है, याद करना, किसी भी चीज को मेमोराइज करना। तो याद जो करना होता है ये भी आपका जो कि पॉजिटिव नहीं होता है, ये आपका जो है हमेशा नेगेटिव होता है। बात क्लियर है। उसके बाद में एक्टिव, एक्टिव क्या है? तो एक्टिव का मतलब क्या होता है, फुर्तीला। तो ये हमेशा जो है ना, जिसको हम लोग कह सकते हैं सक्रिय कह सकते हैं, इसको ये हमेशा प्लस में होगा, यानी ये पॉजिटिव होगा। बच्चा जो है, कोई भी बच्चा हो, अगर वो हमेशा एक्टिव रहता है तो वो हमेशा जो है कि क्या हुआ, वो पॉजिटिव कहलाएगा। जो भी बच्चा एक्टिव तरीके से जो है कि रहे, सक्रिय तरीके से रहे कोई भी चीज को, तो वो हमेशा जो है कि पॉजिटिव में होगा, वो नेगेटिव नहीं होगा। एक होता है आपका पैसिव। पैसिव का मतलब क्या होता है? पैसिव का मतलब होता है निष्क्रिय तरीका, कोई भी चीज का निष्क्रिय तरीका। तो निष्क्रिय में रहा तो वो हो जाएगा नेगेटिव, है ना। एक्टिव अगर रहा तो पॉजिटिव हो जाएगा, सक्रिय में रहा तो पॉजिटिव, अगर निष्क्रिय में रहा तो क्या हो गया, वो नेगेटिव हो गया, ठीक है। चलिए अब अगला है कंसल्ट टू डिक्शनरी, तो डिक्शनरी को कंसल्ट करना, तो डिक्शनरी को कंसल्ट करने का जो तरीका होता है उसको हम लोग कहते हैं नेगेटिव। क्या है ये? नेगेटिव। बात क्लियर है? चलिए अब अगला है guess the meaning through the context, यानी कॉन्टेक्स्ट के जरिए से मीनिंग को गेस करना, अनुमान लगाना, है ना, गेस करना, अनुमान लगाना। तो इसमें बच्चा जो है चारों तरफ से सोचता है, तो ये हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। यानी जो मानिए किसी भी चीज का मीनिंग आपको पता नहीं है, तो आप उस चीज को पता, उसको पता करने के लिए आप गेस कर रहे हैं, अनुमान लगा रहे हैं, तो इसमें आप चारों बगल में सोचते हैं, चारों तरफ से सोचते हैं, है ना, दिमाग लगाते हैं, तो ये हमेशा आपका पॉजिटिव आ जाएगा। आपका है अगला रियलिया। रियलिया क्या है? ये आपका है भाई पॉजिटिव है। क्यों? इसका मतलब होता है रियल ऑब्जेक्ट। क्या है? रियल ऑब्जेक्ट, ये हमेशा पॉजिटिव में आएगा। अब अगला है रियल लाइफ। रियल लाइफ का मतलब होता है वास्तविक जीवन। तो ये जो कोई भी चीज वास्तविक जीवन से जो संबंधित होता है वो हमेशा किस में होगा? पॉजिटिव में हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, open ended question. Open ended question का मतलब होता है मुक्त अंत वाला प्रश्न। मुक्त अंत वाला प्रश्न ये जो है कि जैसे कि ये हमेशा जो है कि आपका पॉजिटिव में आएगा, यानी आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन, यानी इसमें जैसे कोई भी सवाल आपको मैं बता रहा हूँ, मैं आपको कोई भी सवाल आप पूछते हैं किसी बच्चे को और उसका जो है जवाब जो है कि अनंत होता है, तो ये हमेशा जो है कि पॉजिटिव ही कहलाएगा। अगला है डाइवर्जेंट थिंकिंग। डाइवर्जेंट थिंकिंग का मतलब भी वही होता है कि चारों तरफ से मतलब कि सोचना, डाइवर्जेंट थिंकिंग चारों तरफ से जो है कि सोचने को ही हम लोग कहते हैं डाइवर्जेंट थिंकिंग। तो ये हमेशा आपका जो है कि पॉजिटिव होगा क्योंकि इसमें बच्चा जो है चारों बगल से सोचता है। अगला है close ended question. Close ended question का मतलब होता है बंद अंत प्रश्न, यानी जैसे कि कोई भी सवाल है, जैसे मैं अगर बोलूं कि महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था, तो एक ही शब्द में जो है कि उसका जवाब हो जाएगा, उसका दूसरा जवाब नहीं होगा। तो यानी क्लोज एंडेड क्वेश्चन ये हमेशा जो है कि नेगेटिव में जाता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। अगला है कन्वर्टेड थिंकिंग। कन्वर्टेड थिंकिंग का मतलब होता है बंद अंत क्वेश्चन, ये हमेशा नेगेटिव होगा, यानी एक सवाल का एक ही जवाब, है ना। अगला है कंस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव जिसका मतलब होता है क्या? संरचना वाली, तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा। संरचना वाली में जो कि जिस चीज की संरचना होती है, है ना, शेप होता है, वो हमेशा पॉजिटिव ही कहलाएगा। अगला है मास्टरी। मास्टरी जो है ना ये आपका जो है कि नेगेटिव होगा भैया, क्या होगा? नेगेटिव होगा। गेन मास्टरी ये जो है कि आपका पॉजिटिव होता है, ठीक है। चलिए अब अगला है रिलैक्स। रिलैक्स बच्चे को कभी भी रिलैक्स के लिए नहीं कहा जाता है, रिलैक्स के लिए नहीं कहा जाता है, तो ये हमेशा जो है कि क्या होगा? माइनस में जाएगा, ये हमेशा नेगेटिव में जाएगा। अगला है आपका नोट डाउन फ्रॉम जो है कि ब्लैक बोर्ड, है ना, तो नोट डाउन ब्लैक बोर्ड जो है ये हमेशा क्या हो जाएगा भैया, जो बोर्ड से जो है कि कुछ नोट करने के लिए कहते हैं बच्चों को, तो ये हमेशा नेगेटिव में आएगा। अगला है डिस्कशन, तो इसका क्या मतलब हुआ और ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, आप मुझे कमेंट करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये tag words था जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंस था और इसका मतलब मैं समझाना चाह रहा था इस वीडियो के माध्यम से। तो समझ में आया कि नहीं कमेंट कर देंगे। वीडियो को अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।